बढ़ते हैं, बात करते हैं जगदलपुर की, जहां मंत्री कवासी लखमा ने एक बड़ा दावा किया है। कोंटा विधानसभा में कांग्रेस कभी नहीं हारेगी। मंत्री कवासी लखमा ने कहा कि 2008 में भी बस्तर में 12 में से 11 सीट बीजेपी को मिली थी, तो बस्तर संभाग में एक सीट मैंने जीती थी। मुझे हराने के लिए सलवा जुड़ूम अभियान भी चलाया गया था।
में सबसे मजबूत ब्लॉक है, तो हर समय कांग्रेस पार्टी वहीं से जीतता था। उनको सलवा जुड़ूम के माध्यम से हराने का प्रयास, फिर सवाल देने का प्रयास, आरएसएस जितना करना था करा। आज के डेट में बस्तर का बारह सीट में मेरे नज़र में जितना घूमता हूँ, थोड़ा बहुत कम में ज़्यादा होंगे, लेकिन एकदम कमज़ोर कोई भी नहीं है।
चलिए, हमारे सहयोगी रजत वाजपेयी हमारे साथ जुड़ गए हैं। रजत, कवासी लखमा ने बड़ा दावा किया है कि कोंटा विधानसभा सीट कांग्रेस कभी नहीं हारेगी। कितना ये उनका कॉन्फिडेंस महत्वपूर्ण लग रहा है और कितना दम है इस कॉन्फिडेंस में?
जी बिल्कुल दिनेश जी, आधारहीन इसे नहीं कहा जा सकता, क्योंकि हमेशा विपरीत परिस्थितियों में, चाहे वो 2003 का इलेक्शन रहा हो, 8 का, 13 का या फिर 18 का, हर बार जो है विपरीत परिस्थितियों के बावजूद जो है लखमा ने ये सीट निकालकर कांग्रेस को दी है। लगातार 5 बार से विधायक रहे हैं और इस बार मंत्रिमंडल में भी वे हैं। ऐसे में उनका ये दावा जो है वो भाजपा के लिए चिंता का कारण हो सकता है। आ, मीडिया से जब उन, उनकी बातचीत हो रही थी तो उनका कहना था कि आने वाली 15 जुलाई जो है उस समय से आ, सारे जो सिटिंग एमएलए हैं या फिर जो संभावित दावेदार हैं उनकी समीक्षा की जाएगी, रिपोर्ट कार्ड तैयार किए जाएंगे। कुछ हद तक उनके चेहरे पर चिंता दिखाई दे रही थी। आपने सुना भी होगा कि उनने कहा कि जितना मैं दौरा करता हूं उस हिसाब से बहुत ज़्यादा कमज़ोर स्थिति कहीं नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ सीटें ऐसी हैं जहां ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। ऐसे में यह समझा जा सकता है कि संगठन स्तर पर कोई भी चांस जो है वो कांग्रेस नहीं लेना चाहती। वे लगातार इस बात पर फोकस करते रहे हैं कि कांग्रेस, कोंटा विधानसभा के जो कांग्रेसी हैं वो बहुत अच्छे वर्कर्स हैं और उन्हीं की बदौलत वो लगातार चुनाव जीतते आए हैं और वे चाहते हैं कि संगठन जो है वो बाकी सीटों पर भी इसी तरीके से काम करे ताकि कांग्रेस को जो 12 सीटों की जो चुनौती है बस्तर में 12 सीटें बचाए रखने की, उसमें सफलता मिले और इसका सरकार को सीधे सीधे फायदा मिले। दिनेश जी।
चलिए, शुक्रिया रजत जानकारी के लिए। तो चलिए अब बात कर लेते हैं जबलपुर की। जबलपुर में राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा ने एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि नारी सम्मान योजना एक बड़ा फैक्टर है। तो वहीं उन्होंने कहा कि बीजेपी राहुल गांधी के हर शब्द का अध्ययन करती है। उन्होंने बीजेपी पर बयानों को तोड़ मरोड़ कर पेश करने का आरोप भी लगाया।
अब राहुल जी के ऊपर तो बीजेपी ऑलवेज हमलावर रहती है, क्योंकि राहुल को राहुल जी उनके सबसे बड़े थ्रेट हैं। तो हर उनके हर शब्द का वो लोग एनालिसिस करते हैं और उसको शब्द का तोड़ मोड़ करके एक नया शब्द बना देते हैं, नया सेंटेंस बना देते हैं। नहीं, हमारा भी तो बहुत बड़ा फैक्टर है नारी सम्मान योजना, वो उससे भी बड़ा फैक्टर है। तो चाहे वो वो अपनी चीज़ को फैक्टर समझ रहे हैं, हम अपनी चीज़ को फैक्टर मान रहे हैं, और ये तो जनता बताएगी कि कौन कौन सा फैक्टर वर्क करता है।